सो जी स्वागत है आपका एक और वीडियो के अंदर, एक और शानदार सी वीडियो के अंदर। आमतौर पर मैं कुछ इस तरीके से वीडियो स्टार्ट करता नहीं हूँ, बट आज प्रोडक्ट इतना अच्छा है हमारे साथ में और फिर लोकेशन इतनी अच्छी है और आप देख सकते हो वेदर क्या गजब का हो रखा है, धूप आ रही है जा रही है। तो क्यों ना हमने सोचा कि भाई एक अच्छे प्रोडक्ट को एक अच्छे तरीके से शूट किया जाए, थोड़ा अलग किया जाए फॉर्मेट को। तो कुछ इस तरीके से स्टार्ट करने जा रहे हैं वीडियो को। इसका वॉक राउंड जो है हम एक हफ्ते पहले चैनल के ऊपर डाल चुके हैं कि गाड़ी के अंदर बेसिकली चीज़ें क्या आती हैं। कुछ चीज़ें हैं जो मैंने उस वीडियो में बोला था कि भाई जब चलाने को मिलेगी तो इसके बारे में हम बातचीत करेंगे। वो चीज़ें मैं आपको एक दो करके अभी गिनवा दूंगा जब गाड़ी के अंदर बैठेंगे। बाकी लुक्स गाड़ी की काफ़ी अच्छी हैं और लोकेशन के हिसाब से आप मुझे बताओ कमेंट्स में कि आपको ये कैसी लगी देखने में, चलने में अच्छी है, कुछ चीज़ें ऊपर नीचे हैं। अभी आपको चलाते टाइम उन चीज़ों के बारे में बताऊंगा कि क्या चीज़ें अच्छी हैं और क्या चीज़ें थोड़ी और बेटर हो सकती थी। तो इस तरीके से रखेंगे सारी चीज़ों को। रेंज टेस्ट वगैरह जब सेकंड टाइम जब हमको मिलेगी चलाने के लिए तब इसकी रेंज टेस्ट वगैरह प्रॉपर तरीके से करेंगे। अभी शूट है इसका, ड्राइव वगैरह है, तो बस ये है कि चलने में क्या चीज़ें हैं, डायनेमिक्स कैसे हैं गाड़ी के, कंफर्ट वगैरह एंड ऑल, इन चीज़ों के बारे में मेनली बात करेंगे क्योंकि रेंज टेस्ट करने के लिए चाहिए पूरा दिन आराम से तरीके से सिटी के अंदर चलाने के लिए अपना, मतलब जिस तरीके से प्रैक्टिकल बाहर चलाएगा गाड़ी को। एक बार मैं थोड़ी सी चीज़ें गिनवा देता हूँ कि किस किस तरीके से चीज़ें हैं, एक बार फिर से बता देता हूँ। सामने से एल ई डी सेटअप है, कनेक्टेड डी आर एल्स हैं, ये आप देख सकते हो। और यहाँ पे साइड में आप यहाँ पे आओगे तो अठारह इंच के यहाँ पे आपको अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलते हैं। साइड में यहाँ से चार्ज होती है, ये थ्री सिक्सटी कैमरा आता है गाड़ी के अंदर, फ्लैश डोर हैंडल्स हैं, काफ़ी बड़ा सा ग्लास एरिया है जो कि मैंने अपनी वीडियो में कवर किया था और उसका फ़ायदा मिलता भी है, वो अंदर से बताएंगे आपको। और पीछे की साइड आप आओगे तो यहाँ पे पूरी ग्लास रूफ मिलती है और इस शीशे के अंदर ही इंटीग्रेटेड एंटेना आपको मिलेगा। ऊपर की साइड आप देखो तो कोई एंटेना वगैरह नहीं है। कैमरा वगैरह है, रिवर्स पार्किंग सेंसर है, गाड़ी का नाम यहाँ पे है, L E D proper tail lamps वगैरह मिलते हैं। सिक्स ज़ीरो फोर लीटर्स की गजब की बूट स्पेस आती है जो कि हमने कुछ इस तरीके से यूटिलाइज़ की हुई है। यहाँ पे अच्छा खासा सामान रखा हुआ है और ज़्यादा भी नहीं बोलूँगा मैं इसे। तो ये हैं चीज़ें और अभी गाड़ी के अंदर चलते हैं। तो अभी इसको हम चला के देख लेते हैं एक बार कि गाड़ी चलती कैसे है और इसका जो पावर डिलीवरी वगैरह है वो चीज़ें कैसी रहती हैं। तो अभी थोड़ा सा स्ट्रेट रोड है यहाँ पे, अभी आप देख सकते हो स्पोर्ट मोड पे लगी हुई है ये, और मोड वगैरह भी अगर आपको चेंज करने हैं तो आपको इस डिस्प्ले के थ्रू ही करने पड़ेंगे। तो अभी स्पोर्ट्स मोड पे है, ये इसका टॉप मोड है बिल्कुल, इससे ऊपर इसमें कुछ नहीं है। चार मोड आते हैं, इको प्लस, इको, नॉर्मल और ये स्पोर्ट्स। तो अभी स्पोर्ट्स पे है और ये देखो भाई, मतलब इतनी गज़ब की पावर है और इतने मतलब एक अच्छे फ्लो में डिलीवर करती है उस पावर को गाड़ी ये कि आपको पावर फील भी हो जाती है और एकदम से जो जर्क सा लगता है ना बॉडी को, वो जर्क सा भी नहीं रहता है यहाँ पे। तो चीज़ अच्छी फील होती है जब भी आप पावर का मज़ा लेना चाहो और कंफर्ट का मज़ा लेना चाहो तो उसका डिसेंट सा कॉम्बिनेशन ये गाड़ी लगती है।
बाकी स्टीयरिंग फीडबैक की बात करें तो जैसे ही आप अपना मतलब एक्सलरेट करते हो इसको तो ऑटोमेटिकली स्टीयरिंग के अंदर जो है हल्का सा वेट वो चीज़ आ जाती है। सो अभी ड्राइवर के पी ओ वी से आपको दो तीन चीज़ें समझाऊं, जैसे कि अभी आप एक चीज़ नोटिस करोगे, जैसे गाड़ी चल रही है अभी नॉर्मल मोड पे है, चौदह पंद्रह की स्पीड पे मैं हूँ, थोड़ी और बढ़ा लेता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ से इसको अनलॉक करता हूँ तो ये देखो चलती गाड़ी के अंदर भी गाड़ी अनलॉक हो जाती है और इसके जो डोर हैंडल्स हैं वो बाहर की तरफ आ जाते हैं और जैसे इसको लॉक करूँगा तो ये अंदर चले जाएंगे। तो ये चीज़ एक, और दूसरा एक आपको समझाना था इस एंगल से कि मतलब कॉर्नर्स पे गाड़ी कैसा मतलब परफॉर्म करती है। ये देखो भाई, ये देखो, मतलब आपने ज़ेड एस ई वी अगर कभी चलाई हो तो उसके अंदर भी थोड़ा सा आपको हल्का सा बॉडी रोल सा फील होगा, बट इस गाड़ी के अंदर नहीं है। ये चीज़ मुझे कवर करनी थी एक तरीके से। तो ये देखो स्ट्रेट रूट्स पे खींचो आप, बढ़िया खींचती है। पावर डिलीवरी गाड़ी की अच्छी है, जो पावर इसको मिलती है थर्टी एट किलोवाट आवर की बैटरी पैक आती है इसके साथ, और कॉर्नर्स पे बहुत ही एक्यूरेट, मतलब कोई बॉडी रोल जैसी चीज़ नहीं है गाड़ी के अंदर, ये कहना पड़ेगा। और बहुत ही प्यार से मतलब कॉर्नरिंग करती है। ये देखो माउंटेन्स पे अगर आप कभी ले जाना चाहो तो आपको मज़ा ही ना आ जाए तो कहना। बाकी कंट्रोल्स की बात करें तो जो अपने ओ आर एम्स वगैरह आप देख रहे हो वो आप इस बटन के थ्रू ऐसे एडजस्ट कर सकते हो। ये आप नीचे की तरफ जो जॉयस्टिक है इसकी, ये नीचे की साइड आप दबाओगे तो ये चीज़ें चेंज होती रहती हैं। और ऐसे ही इस वाले कंट्रोल से, मतलब ये जो बटन्स वगैरह हैं और ये जॉयस्टिक वगैरह है, इसके थ्रू आप कंट्रोल कर सकते हो। तो कुल मिला के सिंपल चीज़ मैं आपको ये समझाऊँ कि इसके अंदर ज़्यादा फिजिकल बटन जो हैं वो नहीं है। जितनी भी चीज़ें आप हैंडल करोगे वो या तो इस स्क्रीन के थ्रू एडजस्ट करोगे या फिर हैंडल करोगे या फिर इन बटन्स के थ्रू आप एडजस्ट करोगे। लाइक अगर आपको लाइट्स भी ऑन ऑफ करनी है तो उनके कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। ओ आर यू एम से अपने फोल्ड अनफोल्ड करने तो उनके कंट्रोल्स भी यहाँ पे दिए गए हैं। और म्यूज़िक है या फिर सनरूफ वगैरह आपको खोलनी हो तो इसके अंदर वो अपनी वॉइस कमांड आती ही है, छः लैंग्वेजेस समझती है, इंग्लिश भी समझती है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा वगैरह जियो के साथ कोलैब है तो वो एप्लीकेशंस वगैरह मिल जाती हैं आपको, लाइट्स के म्यूज़िक के कंट्रोल्स हैं और एम्बिएंट लाइट के कलर वगैरह चेंज करने तो वो इसके अंदर आपको मिल जाता है। एक चीज़ की कंप्लेंट जो थोड़ी सी रहेगी वो ये है कि गाड़ी जैसे अभी स्ट्रेट रोड पे चल रही है तो काफ़ी अच्छी चलती है, मतलब उसमें कोई दो राय नहीं है, अच्छी लगती है, चलाने में मज़ा आता है। व्यूइंग एंगल इतना गजब का है गाड़ी का, मतलब कोई ब्लाइंड स्पॉट नहीं है कहीं से कहीं तक भी। सिटिंग एंगल काफ़ी ज़्यादा शानदार है, सीट जो है वेंटिलेटेड हैं, उनके पूरे कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। लाइक मैं भी आपको दिखा देता हूँ, एसी के अपने यूनिट पे आप जाओगे तो कुछ इस तरीके से चीज़ें हो जाती हैं। यहाँ पे एसी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें वो सब यहाँ पे आ जाती हैं। अभी मैं बात कर रहा था मतलब सस्पेंशन के बारे में, तो ऐसे स्ट्रेट रोड पे आप चलोगे तो काफ़ी अच्छा सस्पेंशन है, उसमें कोई दो राय नहीं है। थोड़ा स्टिफर साइड है तो आपको उसका फ़ायदा मिलेगा, थोड़ी चिपक के चलती है गाड़ी, वेट अच्छा आ जाता है स्टीयरिंग के अंदर। वहीं इसका ड्रॉबैक जो है वो मुझे ये लगा, जैसे थोड़े बहुत भी पोर्ट होल्स वगैरह आते हैं या फिर थोड़े बहुत भी ऐसे गड्ढे वड्ढे आते हैं तो मतलब गाड़ी मतलब एब्जॉर्ब नहीं करती उस चीज़ को, उससे कूदते हुए निकलती है। तो एक ये चीज़ है इसके बारे में है। तो गाड़ी मतलब कुल मिला के कूदते हुए निकलती है, तो थोड़ा स्टिफर साइड है, गड्ढों में थोड़ा आपको वो चीज़ फील होती है, बाकी ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, गाड़ी कंफर्टेबल है। इन दो अपना जो ये डोर पैनल्स हैं इन पे भी आपको ये लेदर टच जो है वो देखने के लिए मिलता है। अभी रेंज टेस्ट वगैरह तो जब करेंगे इसका, जब ये गाड़ी हमको सेकंड टाइम दोबारा से मिलेगी प्रॉपर रेंज के लिए ही। अभी तो मीडिया ड्राइव पे आए हैं तो बस इसके बारे में वो चीज़ें हम बता सकते हैं जो आप फर्स्ट इंप्रेशन जो आपका रहेगा इस गाड़ी को देख के, वो तो है अच्छा, उसमें कोई दो राय नहीं है। अलग सी फील होती है, थोड़ी अटेंशन ग्रैब करती है और कंफर्टेबल थोड़ी ज़्यादा है। अगर आप ऐसे किसी भी ई वी प्रोडक्ट से इसको कंपेयर करते हो तो थोड़ी ज़्यादा कंफर्टेबल आपको फील होगी। कंट्रोल्स अच्छे हैं, काफ़ी सिंपल सोबर से लेआउट्स हैं और मतलब चीज़ें आपको क्लीनर साइड थोड़ी ज़्यादा लगेंगी इसके अंदर। और एक चीज़ और यहाँ पे है, ये आप जो डोर हैंडल्स देख रहे हो तो इनके अंदर भी एक चीज़ ये है कि इनकी आदत आपको एक दो दिन के अंदर पड़ेगी, क्योंकि हमारी जो मेनली आदत होती है वो होती है कि इसके अंदर हाथ डाला और दरवाजे को लगाया और इसकी तरफ ध्यान नहीं जाता है, तो इसकी थोड़ी आदत पड़ती है धीरे धीरे अभी। तो एक ये चीज़ है। बाकी ये रोज़ गोल्ड टच जो है ये अच्छे लगते हैं केबिन के अंदर। और ग्लास एरिया इतना गजब का है भाई गाड़ी का, मतलब क्या ही बताऊँ। चारों तरफ से आप देखो, मतलब जो मैंने अपने वॉक राउंड वीडियो में मैंने चीज़ बताई थी कि भाई ग्लास एरिया शानदार है गाड़ी का और काफ़ी खुली खुली सी फील होती है, तो वो चीज़ है भाई डेफिनेटली, मतलब मज़ा आ जाता है। आप चारों तरफ देख सकते हो, कहीं से कोई ब्लाइंड स्पॉट नहीं बनता है और ऊंचा बैठते हो आप तो उसका फ़ायदा भी आपको मिल जाता है। बाकी मून रूफ आती है, खुलती नहीं है ये, तो इसका एक अलग ही मज़ा है अपने आप में। केबिन शानदार है, उसमें कोई कमी नहीं है। सो अभी पीछे बैठे हुए हैं इस गाड़ी में, ये देखो भाई उबड़ खाबड़ रास्तों पर चल रही है। और बिजनेस क्लास कैसी फील हो रही है, अभी यहाँ से निकल जाते हैं फिर बताते हैं। बाकी भाई बैठे हुए हैं आगे। भाई अपनी एक बार हाइट बताना कितनी है?
मेरी हाइट है भाई five feet eight inch.
Five eight भाई की हाइट है और कंफर्टेबल पोजीशन पे है, पूरे पैर फैला के जो है बैठे हुए हैं। पाँच नौ मेरी है और आप देख सकते हो यहाँ पे आराम से पैर फैला के मैं बैठा हुआ हूँ। और शायद मेरी हाइट के हिसाब से ये चीज़ कंफर्टेबल मुझे लग रही है, क्योंकि यहाँ पे फ्लैट सरफेस है नीचे, और जो मतलब मेनली ई वी प्रोडक्ट्स के अंदर होता है फ्लोर थोड़ा ऊपर की साइड होता है, तो पीछे थाई रूम में इशू काफ़ी होता है। वो चीज़ यहाँ मुझे नहीं फील हो रही है। अगर थोड़ी बहुत हाइट ज़्यादा हो किसी बंदे की तो शायद उनको थोड़ी फील हो सकती है वो चीज़, बट मेरी हाइट के हिसाब से मैं कंफर्टेबल हूँ, कोई इशू नहीं है। सीट जो है पीछे वाली मेन कंफर्ट, मतलब जहाँ पे बताया है एम जी ने एक सौ पैंतीस डिग्री के आसपास ये सीट पीछे रिक्लाइन हो जाती है। और अभी फुल उबड़ खाबड़ रास्तों पे शौका टेस्ट हो रहे हैं भाई, ये देखो। बाकी सस्पेंशन की बात करूँ तो भाई आगे बैठ के आपको कैसे फील हो रहे हैं बताओ पहले।
भाई बहुत स्टिफ हो रहे हैं। मैं तो एक और दूसरा हैंडल ढूंढ रहा था यहाँ पे कुछ पकड़ने के लिए मिल जाए ना।
ऐसा ही कुछ कुछ पीछे है, क्योंकि हाईवेज पे तो गाड़ी मतलब बढ़िया चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत स्मूथ राइड है, पता ही नहीं चलेगा। पहली चीज़ ई वी है तो कोई नॉइज़ वगैरह क्रिएट करती नहीं है, बहुत ही स्मूथली चलती है। बट जब थोड़ा ऊबड़ खाबड़ रास्तों पे आते हैं ना, तो सस्पेंशन इसका कमाल दिखा था, थोड़ा सा स्टिफर साइड है ये, तो जो गड्ढे हैं वो फील होते हैं, बाकी ओवरऑल कंफर्टेबल है अगर किसी भी ईवी प्रोडक्ट से इसकी पीछे वाली रो को मैं कंपेयर करूँ तो। और यहाँ पे सहूलियत में क्या है, यहाँ पे पॉकेट्स हैं, एक ही एसी वेंट, एक टाइप सी पोर्ट यहाँ पे है, जैसे कि मैंने फ़ोन लगाया चार्जिंग पे, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि टाइप सी पोर्ट है। और यहाँ पे सरफेस जो है फ्लैट है, तो यहाँ पे तीन बंदे बड़े आराम से बैठ सकते हैं। एडजस्टेड हेडरेस्ट वगैरह है, प्रॉपर आर्म रेस्ट, दो बंदे बड़े स्मूथली बैठ जाएंगे। इस व्यू का आप मज़ा ले सकते हो यहाँ पे। और ऐसी ही चीज़ें हैं। म्यूज़िक सिस्टम जो है ईवी के हिसाब से ठीक है, बट बेस्ट नहीं बोलूँगा मैं इसको कि भाई एकदम बेस्ट है, वो चीज़ नहीं है, बट ऐसा है कि आपको मज़ा है, अच्छा आउटपुट है। आप अगर तेज़ आवाज़ में भी चलाते हो तो ऐसा आवाज़ फटती नहीं है, और एक जो लोअर एंड बेस है वो अच्छा आता है गाड़ी का। और ये चीज़ें रोज़ गोल्ड में दी गई हैं तो अच्छी लगती हैं, ये भी ओवरऑल फील अच्छी है। बाकी ये है चीज़ें। ये वीडियो भी जस्ट अपना एक फर्स्ट इंप्रेशन ही है। इस वीडियो के नीचे आप अपने कमेंट्स डालो कि इस गाड़ी के बारे में आपको जानना क्या है। रेंज कंपनी क्लेम करती है थ्री थ्री वन किलोमीटर्स की, और सुबह जब हम इसको चार्ज करके निकले हैं तो थ्री वन फाइव के आसपास ये दिखा रही थी, और मेरे हिसाब से उसके आसपास क्या उससे थोड़ा उन्नीस बीस निकाल देगी, ऑलमोस्ट एक्यूरेट निकाल देगी अगर आप इसको इको प्लस पे चलाते हो तो, क्योंकि उसके अंदर पावर डिलीवरी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और अगर आपको एक प्रॉपर मतलब एक नॉर्मल कार की तरह ये गाड़ी चलानी है तो आप इसका इको प्लस या फिर इको मोड चलाओ, थोड़ी पावर के साथ चलानी है नॉर्मल मोड है वो यूज़ करो, और थोड़ा कभी कभी पावर का एक्स्ट्रा आपको मज़ा लेना है तो आप फिर इसका स्पोर्ट्स मोड मतलब एक्टिवेट करो। और ऐसी ही चीज़ें हैं। बाकी अभी गाड़ी को लगा लेते हैं साइड में, और दो तीन चीज़ें मैं आपको एक बार और बताता हूँ इसके बारे में कि क्या है इस इंफोटेनमेंट स्क्रीन के बारे में। बेसिकली इस पे आते हैं, मेनली पूरा खेल इस गाड़ी के अंदर इसका ही है। तो जितने भी कंट्रोल्स वगैरह हैं वो सब यहाँ पे मिलते हैं, Android Auto, Apple CarPlay वगैरह वो सब यहाँ पे है, जियो म्यूज़िक है, जियो के और भी गेमिंग एप्लीकेशंस वगैरह हैं वो सब यहाँ पे हैं। टेम्परेचर कंट्रोल करना हो वो यहाँ पे है, मोड सेलेक्ट करने हो वो यहाँ पे है। और ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से और चीज़ें मिल जाती हैं, स्विच ऑन स्टीयरिंग व्हील, तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे। थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा है, ओ आर ई एम्स के इलेक्ट्रिकल कंट्रोल जो हैं वो आपको यहाँ पे मिलते हैं। लाइक देखो अगर एडजस्ट करने हो तो ये इस चीज़ के लिए है, बाकी अगर आप यहाँ से कर दो इन्हें तो अपना ये है, देखो मतलब कोई फिजिकल बटन्स वगैरह नहीं है, तो ये चीज़ें थोड़ी उन्नीस बीस लगती हैं। तो ये ऐसे इनके लिए थोड़े मैनुअल कंट्रोल होते तो अच्छा रहता, बट ठीक है जब थोड़ा एडवांस बना रहे हो चीज़ों को तो काम चल जाता है फिर उसमें। ये है लाइट्स के कंट्रोल की बात करें तो ये यहाँ पे लाइट्स के कंट्रोल है, low beam, position lamp off, ये चीज़ें, level three, level two, level one, ये चीज़ें हैं। म्यूज़िक में आते हैं तो ये यहाँ पे अपना U S B music, B T music, Jio Saavn वगैरह वो चला सकते हो। बाकी Android Auto, Apple CarPlay आप करना चाहो तो वो कर सकते हो नॉर्मल।
और यहाँ पे फिर ये और चीज़ें आ जाती हैं। बाकी स्पेस में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, गाड़ी कंफर्टेबल फील होती है और मेरे हिसाब से ज़्यादा मैं नहीं खींचूंगा किसी भी चीज़ को। ओवरऑल प्रोडक्ट अच्छा है, आप चला के देखो। अगर आपके क्राइटेरिया में, आपके पी ओ वी में इसकी बॉडी लैंग्वेज, इसकी स्पेस वगैरह और ये गाड़ी आपको लगती है कि फिट हो रही है, तो आप इसको एक बार डेफिनेटली चेकआउट करो अगर आपका बजट आपको अलाउ करता है। और इसके बारे में और दो तीन चीज़ें हैं जो बिल्कुल ही ऐसा था कि किसी भी कंपनी ने कभी ध्यान दिया ही नहीं उन चीज़ों पर, जैसे कि इस गाड़ी की रीसेल वैल्यू, बैटरी का मतलब बैटरी जो है आप ख़रीदो मत, गाड़ी ख़रीदो, बैटरी आप रेंट पे लो, ई एम आईज़ के हिसाब से जिस तरीके से ई एम आईज़ करती हैं उस हिसाब से आपके किलोमीटर्स के पैसे कटते रहेंगे। एक एप्लीकेशन खुद की है एम जी की, तो उसके अंदर इन्होंने इतनी सहूलियत दे दी है कि अगर आप कोई ट्रिप प्लान करते हो, ई वी कार्स के अंदर मेनली चीज़ें होती हैं उनकी रेंज एनजाइटी कि भाई गाड़ी की रेंज कितनी है, हमें चार्जर मिलेगा नहीं मिलेगा, प्राइमरी कार के तौर पे यूज़ करें या नहीं करें। तो खुद की अपनी एक ऐप है ई हब के नाम से, तो उसके अंदर ऑलमोस्ट अस्सी परसेंट जो कंपनीज़ हैं जो ई वी चार्जर्स मतलब प्रोवाइड कराती हैं पब्लिक प्लेसेस पे, तो उनके साथ इनका अच्छा कोलैबोरेशन है। ई हब एप्लीकेशन जो है इन्होंने अभी एक महीने पहले के आसपास लॉन्च की है, तो उसमें अगर आप कहीं पे जा रहे हो तो आपको कुछ नहीं करना, एक सिंपल एप्लीकेशन आपके हर चार्जर को एक्टिवेट करेगी, वहाँ पे अपना चार्जर बुक कर सकते हो आप। और कहीं जा रहे हो तो बस अपना जहाँ से जा रहे हो और जहाँ तक जा रहे हो वो लोकेशन आप डालो, पूरा रूट प्लान करके दे देता है वो एप्लीकेशन। उसके अंदर आपको जितने चार्जर्स हैं वो सारे चार्जर्स मिलेंगे, कहाँ अवेलेबल है, कौन सा एक्टिव है और कितने किलो वाट का चार्जर है, तो ये सारी चीज़ों से मिल जाती हैं। तो ये अपने इकोसिस्टम को एक अच्छे तरीके से बिल्ड करने में लगे हुए हैं। जहाँ पे बात करें बैटरी की, जहाँ पे बात करें सर्विस की, जहाँ पे बात करें अपने चार्जर्स की, उनके नेटवर्क्स की, तो सारी चीज़ें धीरे धीरे शॉर्टेड होती जा रही हैं और मतलब जो इशू मेनली ईवी बायर्स को आते थे अब वो ख़त्म होते जा रहे हैं। तो मेरे हिसाब से गाड़ी शानदार है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर आप प्लान कर रहे हो तो आप वेट करो, शोरूम पे आएगी गाड़ी, चेकआउट ज़रूर से करना, आपको मज़ा आएगा इस गाड़ी को देखने में, चलाने में। इंटीरियर जो है इसका डेफिनेटली एक अलग वाइब देता है। बाकी आपके कुछ क्वेश्चंस हो तो कमेंट में पूछना ज़रूर, ये गाड़ी फिर से मिलेगी और फिर एक अच्छे तरीके से इसका रिव्यू करके आपको बताएंगे तो चीज़ें चलती कैसी हैं और मेनली रेंज क्या है इस गाड़ी की, कंपनी जो क्लेम करती है उसके आसपास ही जाती है नहीं जाती है, उसकी हम बात करेंगे। बाकी ए सी भी इफेक्टिव है, ये चीज़ मैं आपको बता दूं, ए सी इफेक्टिव है। ई वी गाड़ियों के अंदर मेनली इसी चीज़ का सबसे ज़्यादा इशू रहता है, बट इसका काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ में भी आई होगी ये गाड़ी। और ज़्यादा बाल की खाल खींचने की आदत नहीं है भाई हमारी, जैसे है मतलब अच्छा प्रोडक्ट है, आप चेकआउट करो। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना और अपने जो क्वेश्चंस हैं वो कमेंट में ज़रूर से पूछना ताकि हम अच्छे तरीके से उनको आंसर कर सकें एक बार सारी चीज़ों को टेस्ट करने के बाद।